चरनल संघant करेंगे पाकस्तान, ये पाकस्तान में एक के बात एक भारत के दुश्मन मारे जा रहे हैं, आख खालतान लिब्रेशन फोर्स के प्रमुक लगईर सिंग रोडे की पाकिस्तान में मौत हो गई है, रोडे बिंदरावाले का भती। आचा दोस्तों पाकिस्तान से एक और खबर है और खबर ऐसी है कि जरुनेल सिंग Betrawali का नेफ्य। यानि कि his बतीज्या बतीज्या उसका ओफ हो गया, इसका नाम है लगबीर सिंग्रोड और लगबीर सिंग्रोड पाकिस्तान मैं खत्म हो गया अब दोस्तों क्योंकि इतने सारे मर गए तो ये तो बहता होना चाहिए था कि ये सबसे हाई प्रोफाइल टागिट था बाकी छोटे चुन्ने मुन्नों को मारने की जगा इनको मारना साथा जरूरी था तो इसमें इंडिया के रौ के एलकार मुलवस निकले थे अगर इंडिया पाकिस्तान में ऑपरेट कर रहा है जिहादियों को और दीरी लीडर्स को मार रहा है तो इस सब में फॉरिन आफिस क्यों नहीं कुछ किय रहा आई-प्यार जो हर चीज़ पे बोलता है फॉज जो हर चीज़ पर बोलती है यह सब चूप क्यों है लेकिन इवुन दे पाकिस्टानीर ढूर्टम उड़ गोड़ पाकिस्टान अब आप यह सोचिए कि यह बंदा क्यों पाकिस्टान Haijard K года Har मैं काफी सालों गया इसको अब इसकी पाकिस्टान में टोगे सबसे पहले सोचने वाली बात है फाकिस्टान गया क्यों क्योंकि इसने भारत में कई सारे टर्रिस्ट अक्ट करे थे कई सारे टर्रिस्ट, एक्टिविटीज में इसका नाम था, मुलविस था ये और जब इसको जादा पुलिस की गर्मी पड़ी, क्या पुलिस पकड लेगी अब पुलिस पकड़ दे कि चुप चाप से पाकिस्तान भाग गया खबर दें आपको खालिस्तान तहरीक का एक और सिख रहनमा के गतल कर दिया इसके पीछे कई कॉंस्परेसी थेोरीज है और कॉंस्परेसी थेोरीज यह कहती है कि नहीं इसको इंडिया ने मरवा दिया राइट रॉकी साजिश है जैहिं दोस्तों दोस्तों एक और कुछ कबरी है खालिस्तानी आतंगवादी लखबीर सिंग रोडे यह भिंडरा वाला का भतीजा है और इसे पाकिस्तान में दोपहर में किसी ने ऐसी गोलियां दी कि इसको हर्ट अटेक आ गया और वहीं पर यह काम तमाम हो गया इसका खालिस्तानी आतंगवादी था दोस्तों खालिस्तान लिब्रेशन फ्रेंट नाम का इसने एक आतंगवादी संगठन भी बना रखा था जिसके तहए तो वह भार पाकिस्तानी में कोई ऐसा जहर मिला दिया गया था जिसके इसको हर्ट अटेक आगया और यह ओंदा इस्पोर्ट एलिमिनेट हो गया तो दोस्तों अब पता नहीं किसने इसको दिया यह खालिस्तानी आतंगवादी टाइप के लोग है इनका आपस में भी बड़ा टक्कर च कुछ नहीं कर सकते और आज एक और सुबह साजित मीर 26 11 का मारा गया और आज विंडरा वाला के भतीजे भी निकल लिए यह रावाला जो मामला है ना दोस्तों रा आर ए आर डेवल्यू ट्रिपल ए रा यह बड़ा दिखता है पाकिस्तान में अच्छा पाकिस्तान में कभी लश करके कभी जैश के कभी खालिस्तानी टरिस्ट टपक रहे हैं यह फौलिंग लाइक नाइन पिन्स फौलिंग लाइक डॉमिनोज एवरिवेर और पाकिस्तानी के रहा है जब से बात हुई है ना कि भारत ने निज्जर को निप्टा दिया है कैनड़ा में जाके जबसे इसका पाकिस्तान जाके क्या मतलब है? इसका क्या मतलब पाकिस्तान का? यह पाकिस्तान गया क्यों है? जैसे सारे खालिस्तानी कैनेडा में, यह कैनेडा जा सकता था. यह यूएस जा सकता था, यूके जा सकता था, फ्रांस जा सकता था, जर्मनी जा सकता था, आस्ट्रेलिया जा सकता था निज़ जलन जा सकता था यह पाकिस्तान को गया कोई भी sensible आदमी पाकिस्तान जाता है पाकिस्तानी भी पाकिस्तान नी जाना चाहते है उनकी मजबूरी विचारों की वहाँ पे पैदा हुए है लेकिन even the Pakistanis don't want to go to Pakistan अब आप यह सोचिए कि यह बंदा क्यों पाक अक्टिविटीज में इसका नाम था मुलविस था यह और जब इसको जादा यूनो पुलिस की गर्मी पड़ी कि अब पुलिस पकड़ लेगी अब पुलिस पकड़ ले कि चुप चाप से पाकिस्तान भाग गया पाकिस्तान में वी आईपी इसका सम्मान हुआ जैसे कि समा बिन लादन हजन पाकिस्तान डेफिनिटली अगर भारत के खिलाफ कोई आतंकी काम करेगा तो पाकिस्तान में उसका एक इसका मुकाम होगा अब ये देखिए इस दुनिया में जो आया है ना उसको जाना है दोस्तों और हर चीज़ में बोलना कि इंडिया ने कर दिया ब भारत ने हमारा पानी रोक लिया डैम बना लिये सतलच का पानी रोक लिया ब्यास पता नहीं किस-किस का पानी रोक लिया भारत ने जिसकी वज़े से हमारे यां सुखा पड़ गया पाकिस्तान में जब पोलियों के केसिस निकलते हैं वो भी भारत करवाता है पाकिस्तान मे है कि हर एक इनसान जो की पैदा होता उसको मरना है इसका वक्त आ गया ये खतम हो गया एवरिबड़ी डाइस नोबड़ी लिद सुरेवर इसलिए पना दे रहा है खालिस्तानी अमरीका के खिलाफ नहीं ये खालिस्तानी भारत के खिलाफ है आप समझे है कि वो जो आतंग की है खालिस्तानी चाहे वो गुर्पत वन सिंग पन्नु ही क्यों नहीं कोई भी एक्स वाई जैड हो वो किसके खिलाफ है अमरीका के खिलाफ तो नहीं है दोस्ताँ वो है खिलाफ भारत के अब अगर वो भारत के खिलाफ है तो क्या अमरीका एक हुक की तरह है एक कांटे की तर क्या ये साबक पुलीस और रिंजिस के 했어 रान है क्या सवाबित मिले हैں इंटिसेप्ट को और क्या हमारी रिपोर्टिंग कहती है आज एक और बड़ा सवाल बनता है कि पाकिस्तान अब रिस्पॉन्ड कैसे करेगा तो क्या सवाल बनता है कि क्या इंडिया पाकिस्तान के रहा है और फिर वो पाकिस्तान में आपरेट क्यों कर रहा है उन्हों को पाकिस्तान में क्यों कतल कर रहा है क्या उसे नहीं नजर आ रहा है क्या शायद ये मिलिटन ग्रूप्स जो हैं ये घुसे में आके पहले तो उसे अल्रेडी हिट बैक कर रहे हैं अल्रेडी इंडिया मे इन्होंने अपनी करवाईया फिर से गरम कर दी है मगर क्या ये शायद पाकिस्तान को नहीं डामिज करेंगे नहीं कहेंगे कि तुम हमारे एक बार एक जमाने में हमारे मेंटॉर थे हमारे इतिहादी थे हमारे गौड फादर थे और अब तुम कुछ नहीं कर रहे ये सब पूरे खिते के लिए इस सब की क्या इंप्लिकेशन्स है और मोर दिन एनीफिंग एक और सवाल बनता है कि दुनिया क्यूं चुप है हिंदुस्तान के खिलाफ अब पाकिस्तान तो इसलिए चुप है क्यूंकि पाकिस्तान कमजोर है पाकिस्तान का ट्रैक रिकॉर्ड खुद जो है वो चेकरड है अगर पाकिस्तान बैनलक्वामी सता पे जैसे जस्टिन टुडो ने हाथ खड़ा करके किया था कि हिंदुस्तान के खिलाफ हमारे पास दस्ताविजात हैं पाकिस्तान ये नहीं कर सकता पाकिस्तान जस्टिन ट चेक कर रहे और इंडिया इनको क्यों टाडिट कर रहा है क्या इंडिया इतना बड़ा हो गया है इतना बदमाश हो गया है कि असराईल की तरह या रूस की तरह अब operate कर सकता है ये आज हमारा शो है बहुत बड़ा बड़ा बॉंब शैल exclusive से स्टोरी की है Intercept ने हमको अपने एक्सक्लूसिफ पे उन्होंने एक एक्सक्लूसिफ इंसाइट दी है ताकि हम सबसे पहले चैनल हैं जो आपके सामने ये ला सकें और आपको समझा सकें दिखा सकें कि पाकिस्तान आज इंडियन जारियत के सामने क्यूं इतना कमजोर हो गया है तो दोस्तों चाहे वो कस्मीर का आतंगवादी हो चाहे वो 26-11 का आतंगवादी हो चाहे वो खालिस्तानी आतंगवादी है बच के नहीं जायेगा अग्याद हमलावरों के पकड़ से दोस्तों इन अग्याद हमलावरों को मैं दिल से सुक्रियादा करना चाहूँगा कि पिछले चार महीने से मेरे गिंती के हिसाब से तो इन्होंने 20-25 भारत के most wanted terrorist को निपटा दिया है खालिस्तानी कभी 26-11 का कभी कश्मीर का एक एक करके यह अग्याद हमलावर साहब इनको निपटाते जा रहे और इन्होंने यह भी मैसेद दिया है कि अगर भारत का दुस्मन है कोई तो चाहाए वो पाकिस्तान में UK और उस्ट्रेलिया USA कैनेडा कहीं पर भी छुपा हो भारत कोई खतम हुआ तुरंट किसकी इंवल्मेंट है इनसे जब सवाल पूछा जाता है ना जांच होता है ना कुछ होता है वहीं वह बंदा खतम हुआ पड़ा यह इधर बयान दे रहे होते हैं कि जी हमें तो पूरे सबूत मिल गए कि यह राकी साजिस है भारत ने करवाया हम कि जांची नहीं करेंगे प्रूव होगी है सब बिना किसी सबूत के नकूछ होते हैं इस डिरेक्ट राकी साजिस बता देते इसलिए दुनिया इनको मानती भी नहीं अच्छा दोस्तों यह जो भिंद्रा वाला का बतीज़ा जो रोड़े अभी एलिमिनेट हुआ फिर साज फैमिलिया जो है बरबाद होई हजारों लोगों के लिए यह मतलब मरने का कारण है हजारों लोग तो ऐसे लोग एलिमिनेट होते हैं तो समल्दों धरती से पाप कम होता है आई यह वीडियो आपको अच्छा लगाओ जुड़े रहे इसी वीडियो के लिए तब तक के दन्वाज जहन